आपको कुशन है दा पिलर ऑफ टेंपल आर सेलेंड्रिकल शेप्ट इफ इच पेर हैसा सर्कुलर बेस ओफ रेडियस तुम्टी सेंटीमेटर ना एंड है इस तेंड मेटर आव मुझ कंक्रीट मिक्षर वुड बी रिक्वाइट तो बिल फॉर्टीन सब पिलर ठीक है ना तो स सबसक्षा से पहले आपके क्या है क्या है पिलर इंडिशेप आफ रोफ शेंटर एधर लुए तो तो ऊपिलर आप इसमें देख उसके मेजर्स क्या दें रख रखे है सबसक्त पहले सांती सैंतिमीटर तो रेडियस इस एक्वाल गेंटीज िवहाँ है थिक हैंुए हicieं हमा तो हाइट is equal to 10 meters ठीक है नौ तो सबसे पहले हमको क्या करना है देखो यहां सेंटिमीटर है यहां मीटर से वी हम तो कनवर्ट इच तिंग इंटु वन यो लिट आपकी मर्जी है आप कुछ भी ले सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम सेंटिमीटर लेते हैं तो 10 meters इंटु 100 दैट गिवस्यू 1000 सेंटिमीटर ठीक है नौ अब आपको क्या निकालना है हाओ मच कंक्रीट मिक्शर दैट मेंस विएव तो फाइंड आउट दो वाल्यूम ऑफ सिंगल पिलर वाल्यूम ऑफ पिलर तो सिलेंडर का वाल्यूम का फॉर्मूला हमारा क्या होता है वी इस इक्वल टू पाई आर स्क्वेर एच ठीक है नौ यह वाल्यूम यहां लिखते हैं हम लोग देखो क्या हो रहा है that pi is 22 by 7 into r r is 20 so 20 into 20 r square एन एक है h is 1000 into 1000 so this is the volume that is your centimeter cube ठीक है, नौ, for a single pillar, the volume is this, but we have to construct 14 pillars, तो, now we can write it as volume of 14 pillars, that is equal to 14 into the volume of a single pillar, तो, कितना है, 22 by 7 into 20 into 20 into 1000, ठीक है, नौ, 7 कट गया, 2 times, तो, अब कितना हो गया, देखो, 22 and 2 into 2 into 2 is 8, तो, आपका आगया, 8 into 22 into 1 and 0s is 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, दिस इन सेंटिमेटर क्यूब, मुल्टिक्लाइ करो, देखो, कितना आ रहा है, 176 and 0s are 5, 1, 2, 3, 4, 5, सेंटिमीटर क्यूब, ठीक है, तो यह तो आपका हो गया, सेंटिमीटर क्यूब में है, नौ, विली कनवर्ट, आपका एक तो यह आंसर हो गया, लेकिन, बाई चांस, अगर आपका आंसर is in मीटर, तो मीटर क्यूब में आंसर है, तो आप क्या करेंगे, यह तो यह तो यहां पर देखो, क्या है, क्यूब, यह तो आपका क्या आ जाएगा, देखो, तो यह तो इस एकल तो विकरें वीकंषेस से क्यूब, इस तो ल् Sowका रोर फिर्ज करेंगे, तो यह तो यह तो इस तो सापके छीडो्य हो गे, है अगें आपका बचिगा 10 डाट मेंस डाट इस इक्वल तो 117.6 मीटर क्यों में आपका अंसर 17.6 मीटर क्यों इन सेंटिमेटर यॉर आंसर इस 176 & 50 ठीक है तो आपको इस तरह से को करना है